दोस्तों कैसे हैं आप सब, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नॉर्थ वेस्टर्न Railway की तरफ से Diploma और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोजीशंस पर वैकेंसी है, डायरेक्ट भर्ती है, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फीस लगेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका लाइन ग्रुप की तरफ से निकाला गया है। बेसिकली राजस्थान में जोधपुर रेलवे स्टेशन पर मेजर अपग्रेडेशन वर्क चल रहा है, तो इसी के लिए यहाँ पर इंजीनियर्स के लिए वैकेंसी निकाली गई है। और सबसे अच्छी बात है यहाँ पर आपकी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट रखी गई है। तो जो भी दोस्त हमारे इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं और एलिजिबल भी होते हैं तो आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। बात कर लेते हैं आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक या फिर Diploma किया है सिविल, इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग से, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे और सभी पोस्टों में आपसे एक्सपीरियंस मांगा गया है। अब बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। यहाँ पर आपकी किस पोजीशन पर वैकेंसी रहेगी, वर्क लोकेशन आपकी क्या रहने वाली है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपसे क्या मांगी गई है और आपके पास कितना वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो सबसे पहली वैकेंसी आपकी रहने वाली है Site Engineer civil के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है सिविल इंजीनियरिंग में आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे, या फिर आपने Diploma किया है सिविल इंजीनियरिंग में आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगर बात करें आपके वर्क एक्सपीरियंस के बारे में तो यहाँ पर बी बी टेक वालों से मिनिमम फाइव ईयर का और Diploma वालों से मिनिमम एट ईयर का वर्क एक्सपीरियंस मांगा गया है। वर्क एक्सपीरियंस आपका पब्लिक बिल्डिंग या फिर रेलवे प्रोजेक्ट का होना चाहिए। और नेक्स्ट वैकेंसी आपकी रहने वाली है Site Engineer इलेक्ट्रिकल के लिए। यहाँ पर भी आपसे बी बी टेक और Diploma मांगा गया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। मिनिमम आपके पास फाइव ईयर का और एट ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए और एक्सपीरियंस आपका पब्लिक बिल्डिंग या फिर रेलवे प्रोजेक्ट का हो, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और लास्ट वैकेंसी आपकी रहने वाली है Site Engineer S N T में। यहाँ पर भी आपसे बी बी टेक और Diploma मांगा गया है इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में। बी बी टेक वालों से मिनिमम फाइव ईयर का और Diploma वालों से मिनिमम एट ईयर का वर्क एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर हम बात करें आपकी वर्क लोकेशन के बारे में तो वर्क लोकेशन यहाँ पर आपकी राजस्थान में जोधपुर रहने वाली है।
तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक या फिर Diploma किया है इन ब्रांचों में और आप इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं तो आपको इसके लिए करना क्या है, आपको अपना अपडेटेड सीवी लेना है, उसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं वो सारे आपको लेने हैं, उनको सेल्फ टेस्ट करना है, एक सिंगल पीडीएफ तैयार करनी है और आपको भेज देना है इनकी ऑफिशियल मेल पर। तो जो भी दोस्त हमारे यहाँ पर शॉर्टलिस्ट होंगे उन लोगों को यहाँ पर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें।